हेलो दोस्तों, ये है Yamaha Fascino S 125 hybrid BS6। Yamaha ने Fascino को हाइब्रिड वेरिएंट में न्यूली लॉन्च किया है ब्लूटूथ और स्मार्ट फीचर के साथ। और ये है fascino hybrid का matt black special कलर। इसमें क्या क्या अपडेट हुए हैं, माइलेज क्या है, नई ऑन रोड कीमत कितनी है, ये सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं इसके फ्रंट प्रोफाइल से। तो जैसा कि यहाँ पर देखते हैं तो इसकी जो हेडलाइट है वो पूरी की पूरी चेंज कर दी है। पहले इसमें नॉर्मल बल्ब मिलता था, यहाँ पर आपको फुली एलईडी सेटअप देखने को मिल जाता है। जैसा कि यहाँ से आप इसकी एलईडी डीआरएल को देख सकते हैं। और इसका जो वाइजर है दोस्तों वो मैट ब्लैक फिनिश में दिया गया है, जिसके ऊपर ब्लू कोर हाइब्रिड का स्टिकर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको नंबर प्लेट लगाने के लिए ऑप्शन मिल जाता है। और इसके जो इंडिकेटर हैं वो आपको बल्ब वाले मिल जाते हैं। और यहाँ पर आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश मिल जाती है, जो कि इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा एनहेंस कर रही है। और यहाँ पर आपको yamaha का लोगो देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर इसका जो फ्रंट मडगार्ड है जो कि ब्लैक मैट फिनिश में दिया गया है, जिसके ऊपर यूबीएस का लोगो दिया गया है। और इसके नीचे की साइड में गोल्ड कलर का स्टिकर देखने को मिल जाता है। इसमें यूनिफाइड ब्रेकिंग सिस्टम दिया गया है डिस्क ब्रेक के साथ में। और यहाँ पर आपको 12 इंच के गोल्ड कलर के एलॉय व्हील मिल जाते हैं और 90 बाई 90 सेक्शन का टायर साइज मिल जाता है। इसमें आपको फ्रंट में ट्यूबलेस टायर मिल जाते हैं और इसके फ्रंट में आपको टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाते हैं। जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं इसका जो फ्रंट लुक है वो काफ़ी अट्रैक्टिव दिया गया है। और यहाँ पर आपको 145 mm की ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाती है। और इसकी सीट के नीचे की साइड में आपको ग्लॉसी फिनिश मिल जाती है मैट ब्लैक फिनिश के साथ। और यहाँ पर आपको जो है फैसिनो एस का थ्री में लोगो मिल जाता है, जो कि गोल्ड कलर के कॉम्बिनेशन में दिया गया है। और यहाँ पर आपको ग्राफिक्स भी मिल जाता है, जो कि काफ़ी अट्रैक्टिव लुक दे रहा है इस स्कूटर को। और इसकी सीट की बात करें तो यहाँ पर आपको काफ़ी चौड़ी और काफ़ी बड़ी सीट मिल जाती है, जो कि डुअल टोन कलर में दी गई है और काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी की यहाँ पर आपको सीट मिल जाती है। और इसके पीछे की साइड में आपको एक मैट फिनिश में ग्रैब हैंडल मिल जाता है और यहाँ भी आपको ग्लॉसी ब्लैक फिनिश मिल जाती है। और इसके पीछे की साइड में yamaha का लोगो दिया गया है और इसकी जो टेल लैंप है वो आपको एलईडी की मिल जाती है और इंडिकेटर आपको बल्ब वाले मिल जाते हैं पीछे की साइड में। और यहाँ पर आपको नीचे की साइड में रिफ्लेक्टर मिल जाता है और इसके दोनों साइड में भी आपको रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं राउंड शेप के। और यहाँ भी आपको फैसिनो एस का थ्री में लोगो मिल जाता है और गोल्ड कलर की लाइनिंग यहाँ भी आपको ग्राफिक्स के साथ देखने को मिल जाती है, जो कि इसके लुक को काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम बना रही है। जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं, यही इस स्कूटर में आपको बदलाव देखने को मिल जाएगा। और इसके इंजन की बात करें तो यहाँ पर आपको ब्लैक मैट फिनिश में इंजन दिया गया है। और इसके पीछे वाले टायर के साइज़ की बात करें तो यहाँ पर 110 90 10 का टायर साइज मिल जाता है और इसमें 10 इंच के गोल्ड कलर के एलॉय व्हील मिल जाते हैं और 130 mm की ड्रम ब्रेक दी गई है। इसके रियर की साइड में यूनिट स्विंग टाइप का सस्पेंशन मिल जाता है। अब बात करें इसके इंजन और पावर की तो इसमें आपको 125 सीसी का air cooled four stroke S O S C two valve B S six engine दिया है। इसकी मैक्सिमम पावर है 8.02 पी एस की 6500 आरपीएम पर। इसका मैक्सिमम टॉर्क है 10.3 एनएम का 5000 आरपीएम पर। इसके एडिशनल फीचर्स की बात करें तो इसमें दिया है smart motor generator system, side stand engine cut off switch, hybrid power assist, quiet engine start system and automatic start and stop system, mobile Bluetooth connectivity. इसकी फ्यूल टैंक कैपेसिटी है 5.2 लीटर की। इसका टोटल वेट है 99 केजी और यहाँ पर आपको बड़ा सा लेग स्पेस एरिया मिल जाता है। यहाँ पर आपको कैरी हुक दिया गया है। अब बात करें दोस्तों इसके मीटर कंसोल की, तो यहाँ पर आपको फुली डिजिटल टाइप का मीटर कंसोल दिया है, जो कि एक नया बदलाव है इस स्कूटर में। यहाँ पर आपको yamaha की ब्रांडिंग और यहाँ पर पावर असिस्ट की indication light, engine malfunction indication light और पावर असिस्ट की इंडिकेशन लाइट, यहाँ पर turn signal indication light, main headlight indication light और ऑटो मोड इंडिकेशन लाइट मिलती है। और यहाँ पर आपको जो है फ्यूल की रीडिंग, आरपीएम की रीडिंग और किलोमीटर और पर आवर स्पीड की रीडिंग देखने को मिल जाती है इसके मीटर कंसोल में। और इसमें मोबाइल ब्लूटूथ कनेक्टिविटी का भी ऑप्शन दिया है। और दोस्तों इसके स्विचेस की बात करें तो काफ़ी अच्छी और काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी के स्विच यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर आपको low beam, high beam indicator और हॉर्न का स्विच दिया गया है। अब इसके दूसरी साइड में चलें तो यहाँ पर आपको ऑटो मोड का स्विच मिल जाता है। नीचे की साइड में जो है और मेन हेडलाइट का स्विच और यहाँ पर सेल्फ का स्विच दिया गया है, जैसा कि यहाँ से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों बात करें इसके माइलेज की, तो ये एक 125 सीसी का स्कूटर है जो कि 99 केजी का है और ये आपको 55 से 60 किलोमीटर पर लीटर का आसानी से माइलेज दे देगा अगर आप इसको 40 से 50 की स्पीड में इकोनॉमी जोन में चलाते हैं तो। अब दोस्तों बात करें इसके प्राइस की, तो yamaha Fascino के S one twenty five hybrid variant की ऑन रोड कीमत है सत्तानवे हज़ार दो सौ तेरह रुपये। ये ऑन रोड कीमत मैंने आपको बताई है TANUSHKA AUTO YAMAHA Madhyamgram Kolkata showroom की। शोरूम की सारी जानकारी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। अगर आप अदर स्टेट से हैं तो आप अपनी सिटी का नाम कमेंट बॉक्स में शेयर कर देना, मैं आपको आपकी सिटी का ऑन रोड प्राइस रिप्लाई करके बता दूंगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। अगर दोस्तों आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन नोटिफिकेशन को ऑल पर क्लिक कर देना, क्योंकि मैं ऐसे ही बाइक और स्कूटर की वीडियो आप सभी के लिए लाता रहता हूं। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में।